Nawada में महज कुछ रुपयों के कर्ज के लिए जब एक पूरे परिवार ने कल जहर खा लिया, तब मानो कलेजा निकल गया। उसके बाद खबर आई कि पांच लोगों की मृत्यु हो गई है और एक जो बच्ची थी उसका इलाज पावापुरी में चल रहा था। पांचों लोगों की चिताएं सजा दी गई थी और उसके बाद जैसे ही अग्नि दिया जा रहा था तैसे फोन आया कि वो छठी लड़की जो जिंदगी और मौत से लड़ रही थी उसकी भी सांसें रुक गई और Nawada में एक पूरा परिवार बस कर्ज के चलते इस दुनिया को छोड़कर चला गया। केदारलाल गुप्ता जो Nawada में फल का दुकान चलाते थे, उन्होंने शायद कभी सोचा नहीं होगा कि इतनी मिन्नत से और शिद्दत से जिस बच्चों को वो पाल रहे हैं, उन्हीं बच्चों के साथ एक दिन उनको जहर खाना पड़ेगा और वजह सिर्फ कुछ रुपयों की होगी। वो छह चिताएं जब कल Nawada में जल रही थी, मानो एक आम व्यक्ति का कलेजा निकल जाएगा। वजह क्या थी? वजह यह थी कि उनके परिवार वालों ने अपने धंधे को चलाने के लिए कुछ लोगों से ब्याज पर रुपया लिया था। Nawada के केदारलाल इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनका जो बेटा दिल्ली में था वो अभी जिंदा है। जब उसने अपने पिता को मुखाग्नि दी तब उसने कहा कि परसों तो बाबूजी से बात हुई थी, मैंने कहा था कि आप चिंता मत करिए, हम आपका सब दुख हर लेंगे, सब कुछ धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। केदारलाल गुप्ता को यह बात समझ नहीं आई। Nawada का वो पूरा परिवार अब भगवान के पास चला गया, लेकिन कई सवाल हमारे बीच छोड़कर जा चुका है। कर्ज लेने वालों के लिए, कर्ज देने वालों के लिए, और उसके बाद ये पैसों का खेल कैसा है जो किसी के जीवन को जीवन नहीं समझ रहा है। बाकी हम इस वीडियो में इसी बात पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। ये वीडियो रोडवेज के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरे बिहार का भ्रमण करवाती है। अगर आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना है या बिहार के किसी भी गांव से पटना एयरपोर्ट आना है तो आप रोडवेज का उपयोग कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाकर रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है और आप आधे किराए में पूरा बिहार घूम लेंगे। अब लौटते हैं केदारलाल गुप्ता के उस परिवार पर जिसके पूरे परिवार ने जहर इसीलिए खा लिया क्योंकि उन लोगों के पास कर्ज चुकाने का पैसा नहीं था। आप एक बार सोच कर देखिए कि कोई आदमी कर्ज लिया हुआ है, वो कर्ज नहीं चुका पा रहा है और उसके बाद वो जहर खा लेता है अपने पूरे परिवार के साथ, जिसमें पत्नी है, बेटी है, बेटा है, और सिर्फ इसीलिए क्योंकि सूदखोरों को चाहिए कि उनका पैसा जल्दी मिल जाए। Nawada में एक साथ जब छह लाशें जल रही होंगी तो वहां का तस्वीर कितना हृदय विदारक होगा, आप बस एक बार सोचेंगे तो आपकी आंखों में आंसू आ जाएगा। केदारलाल गुप्ता ने अपने पूरे परिवार के साथ जहर खा लिया था। पांच लोग तो ऑन द स्पॉट मर गए। छठी जो लड़की थी साक्षी, उसका इलाज पावापुरी के एक अस्पताल में चल रहा था। उन पांच लोगों का अंतिम संस्कार जब हो रहा था तब फोन आया कि उस बच्ची ने भी अपनी सांसें रोक ली है, वो बच्ची अब जिंदा नहीं रही और उस बच्ची को भी जला दिया गया।
Nawada के केदारलाल गुप्ता ने ऐसा कभी नहीं सोचा होगा कि चंद पैसों के लिए उनका पूरा परिवार एक दिन राख हो जाएगा और एक बेटा जो गलती से दिल्ली में था, जो अभी जिंदा है, वो कह रहा है कि पापा से जब बात हुई थी तो हमने पापा को ढांढस बनाते हुए कहा था कि आप चिंता मत करिए, हम सब कुछ ठीक कर देंगे, थोड़े दिनों की बात है। और उसके बाद जब उस बच्चे से पूछा गया कि इन लोगों ने क्या सच में जहर खा लिया होगा, तब उस बच्चे ने कहा कि मुझे तो नहीं पता, लेकिन आसपास के लोग कह रहे हैं कि तुम्हारे माता पिता ने जहर खा लिया है। उस बच्चे को इस बात का विश्वास नहीं हो पा रहा था कि उसके माता पिता आखिर जहर कैसे खा सकते हैं। छह लोग छह लोगों का हंसता खेलता परिवार आखिर महज चंद रुपयों के लिए कैसे अपनी जिंदगी से हार मान सकता है। ये सारी घटना के बाद आप एक बार सोच के देखिए कि कर्ज कितनी बुरी चीज होती है, लेकिन आपको यह भी सोचना चाहिए कि आपको अपने जीवन से हार नहीं मानना चाहिए। चंद रुपयों के लिए अगर आप अपने पूरे परिवार को कुर्बान कर देते हैं तो ये कहीं से भी सही नहीं है। आप पैसे कमा कर दे सकते हैं, लेकिन आपकी जिंदगी कभी वापस नहीं आ सकती है। केदारलाल गुप्ता Nawada के थे, उनका पूरा परिवार अब इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन आपको इस बात के लिए सोचना है कि अगर कोई कोई भी मुसीबत आ जाए तो आप ऐसा कदम नहीं उठाएंगे। आपको इतना मजबूत रहना है कि आप हर परिस्थिति से जीवन में लड़ सके और ये साबित कर सके कि हाँ, आप इतने ताकतवर हैं, आपके अंदर इतनी क्षमता है कि आप कभी भी हार नहीं मानेंगे। बाकी केदारलाल गुप्ता के सारे परिवार को हमारी तरफ से श्रद्धांजलि, और हम आशा करते हैं कि कोई परिवार कभी ऐसा ना करे। धन्यवाद।